आज मैं आपके सामने एक 50 वर्षीय पुरुष का केस का ज़िक्र करने जा रही हूँ। ये व्यक्ति विकास के स्तर तीन की ऊपरी पायदान तक पहुँच चुका था। उसका व्यवहार बहुत ही नर्म और बहुत ही शालीनता से भरा था और उसके व्यवहार को देखते हुए ऊपरी तौर पर डॉक्टर न्यूटन ने उसके विषय में एक मामूली व्यक्तित्व की राय बना ली थी। शुरुआत में डॉक्टर न्यूटन को लगा कि शायद जो इसके अंदर की उग्र भावनाएँ हैं, इसको उसने एक निरंकारी और एक शांत स्वभाव का चोला पहनाया हुआ है। वो व्यक्ति पहले पत्रकारिता की फ़ील्ड से जुड़ा रहा था और इस समय वो बेसहारों को खाना खिलाने वाली एक धार्मिक संस्था के साथ जुड़ा हुआ था। उस व्यक्ति का कहना था कि वो अपने आप को मानसिक और शारीरिक तौर पर थका हुआ महसूस करता है और अपना आगे का सारा जीवन एकांत में गुजारना चाहता है। वो ये समझना चाहता था कि जो उसका एकाकी रहने का फैसला है, क्या ये फैसला सही है, उसे अपने भविष्य के लिए कौन सा रास्ता चुनना चाहिए। उस व्यक्ति ने जो अपने आप को पूर्व जन्मों में देखा तो उसने अपना इस तरह का एक व्यक्तित्व देखा कि जब वो इस धरती पर एक महिला के रूप में आया तब भी, और जब वो एक पुरुष के रूप में आया तब भी, वो एक इस तरह का व्यक्तित्व रहा है हमेशा जो समाज में जब भी कुछ गलत होता है या समाज के विपरीत जाके जब किसी चीज़ की स्थापना करनी होती है तो वो उसमें सबसे आगे रहता था। उसने कई जन्म स्त्री रूप में जिए और जब वो स्त्री रूप में भी था तब भी वो इस तरह का एक व्यक्तित्व था जो अपने आप को पारिवारिक जिम्मेदारियों से बचा के रखता है। यहाँ तक कि उसने संतान भी पैदा नहीं करी ताकि वो पारिवारिक जीवन से बची रहे, एकांत में रहे। लेकिन इसके विपरीत जब वो पुरुष के रूप में था तो उसने कई जीवन ऐसे जिए थे जिसमें वो एक खाना बदोश की तरह जीवन उसने गुजारा था और वो एक इस तरह का व्यक्ति था जो समाज में जब गलत होता है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाता है। वो आत्मा इस तरह की थी कि वो लोगों को भय से ऊपर उठाती आई थी, उनके मन से डर निकालती आई थी और इस वजह से कई बार जब वो समाज के नियमों के खिलाफ जाता था या कुछ विरोधी संगठनों के खिलाफ जाता था तो उसे तकलीफ़ें भी सहनी पड़ती थी। और एक जन्म में जब उसने चर्च में पादरी, प्रधान पादरी के खिलाफ एक संगठन एकत्र किया था, वो उनकी जो वो गलत कर रहे थे उसके खिलाफ आवाज़ उठा रहा था, तो ऐसे में उसकी उस ग्रुप के द्वारा हत्या करवा दी गई थी। उसने अपने आप को चौदहवीं शताब्दी में एक इतिहासकार के रूप में भी देखा जो एशिया के लोगों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए यहाँ की यात्रा उसने की और वो अनेक भाषाओं बोलने में माहिर भी था, जैसा कि वो आज भी था, वो आज भी अनेक भाषाएँ बोलने में माहिर था।
उस जीवन में एक खेतीहर गाँव में एक बुज़ुर्ग व्यक्ति के रूप में उसने एक खुशहाल जीवन गुजारा था और अपनी आयु पूर्ण करके उसकी मृत्यु हुई थी। ये कुछ इस तरह का व्यक्तित्व था हमेशा से ही, जो सच की खोज में निरंतर घूमता रहता है, जीवन का एक बुद्धि संगत अर्थ ढूंढता रहता है और जो रास्ते में मिल जाता है उसकी सहायता करता हुआ आगे बढ़ जाता है। और एक जन्म में उसने एक ऐसी औरत का रोल प्ले किया जो बहुत छोटी आयु में विधवा हो गई और बच्चों के साथ एक शांत जीवन उसने गुजारा। लेकिन बाद में उसे समझ आया कि इस जीवन का चुनाव जो, जैसा कि ये विपरीत रहा, आमतौर पे जो उसका जीवन रहा वो किस तरह का था कि वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव था, वो जिम्मेदारियों से दूर हटकर समाज के जो नए नियम कायदे बनाता था और जहाँ कुछ गलत होता था वहाँ उसके खिलाफ खड़ा होता था। लेकिन ये जो उसका एक जन्म था जिसमें वो महिला के रूप में था, एक विधवा महिला जिसने अपने बच्चों के साथ बड़ा शांत जीवन जिया, तो उसने जानबूझकर अपने लिए एक ऐसी विधवा को, विधवा के रोल के लिए अपने आप को चुना जिससे जीवन की जो गतिशीलता है उसे कम करने का अभ्यास भी उसे हो जाए। तो यहाँ पे कई बार आप देखिए कि प्रकृति, जैसा कि ब्रायन वीज ने भी ये बात बोली है कई जगहों पर कि ये संतुलन बना के चलती है, कहीं पर भी कुछ भी बहुत ज़्यादा नहीं, एक संतुलन। तो अगर उसका जीवन इस तरह का था जहाँ वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव किस्म का था, एक उग्रता के साथ किसी चीज़ को डील करता था अगर वो गलत है तो, तो एक जीवन उसका बहुत शांत भी था और वो उसने एक तरह से अपने लिए खुद ही चूज़ किया था। जैसे कई बार हम लोग अपने लिए वो सब्जेक्ट भी चूज़ करते हैं, उनको भी एक नज़र पढ़ना चाहिए जिन जो हमें लगता है कि हमारे काम के ही नहीं है, हम उनको पढ़ने में इंटरेस्टेड ही नहीं है, लेकिन वो भी एक नज़र पढ़ लेने चाहिए, हल्की सी नज़र एक संतुलन बना बनाए रखने के लिए उन पर भी रखी जाती है। तो उसने भी एक जीवन का संतुलन बना रहे वो, क्योंकि वो बहुत अधिक गतिशील था, उग्र था, तो अपने लिए एक ऐसी विधवा औरत का रोल उसने चुना जो पति की मृत्यु के बाद बहुत शांत उसने एक जीवन गुजारा। लेकिन इतने सारे सेशंस होने के बाद डॉक्टर न्यूटन को अंत में समझ में आया कि मेरा जो इस बार जो मेरी मुलाकात हुई है वो एक बहुत उच्च विकसित वृद्ध आत्मा से हुई है जो कई जन्म ले चुकी है और स्तर चार के बिल्कुल करीब है, बस पहुंच ही नहीं वाली है। अब इस जीवन की बात की जाए तो इस जीवन में भी उस व्यक्ति ने विवाह नहीं किया था। वो सामाजिक रूप से एक तरह से अलगाव का जीवन जी रहा था और ये चीज़ महसूस करी कि जो उसका कहीं समाज के साथ अलगाव सा रहता था, बहुत ज़्यादा लोगों के साथ वो अटैच नहीं था होता था, अपने कई जीवन में नहीं हुआ था, तो इस चीज़ ने भी उसके जो विकास को कहीं पे रोकना शुरू कर दिया था।
इस व्यक्ति का जो केस रहा, मैं उसका डिटेल में ज़िक्र अगली कड़ी में करूँगी, जिसमें उसने आत्मालोक के विषय में, क्योंकि वो स्तर चार की आत्मा थी तो काफ़ी कुछ उसने नई और ख़ास जानकारी दी, क्योंकि हर आत्मा अपने अपने स्तर के मुताबिक बेहतरीन जानकारी दे पाती है। जितनी उच्च स्तरीय आत्माएँ होती हैं, उनसे कुछ अधिक ऊँचे स्तर की जानकारी प्राप्त हो पाती है। लेकिन अब तक जितना हमने इस केस को समझा, हमें ये तो समझ आता है कि ये प्रकृति पूरी तरह से बैलेंस चाहती है, कुछ भी अति में नहीं। अगर वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव था, कई जीवनों में ऐसा था, यहाँ तक कि पारिवारिक जिम्मेदारियों से भी दूर भागता था अपने आप को एकांत में रखने के लिए, तो उसने खुद ही अपने लिए एक अपोजिट जीवन चुन लिया, जहाँ उसने अपने लिए पूरी तरह से खुद ही उसने पारिवारिक जिम्मेवारियाँ अकेले निभानी है, बच्चों का पालन पोषण अकेले करना है, इस तरह का जीवन भी उसने अपने लिए चुन लिया। ये आत्मा अपने लिए बैलेंस करने के लिए चुनती है कि किसी भी एक चीज़ को बिल्कुल छोड़ देने से तरक्की अवरुद्ध हो जाती है, उतनी तेज़ गति से नहीं होती जब एक रास्ते को बिल्कुल ब्लॉक कर दिया जाता है। इसी केस को हम अगली कड़ी में कंटिन्यू करेंगे। मेरे second channel path of happiness पर इस समय सेम सोल मैनी बॉडीज़ की सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से हमारा भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल तीनों एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड रहते हैं और एक दूसरे के ऊपर इफ़ेक्ट डालते हैं। अगर आप इस कड़ी को जानना समझना चाहते हैं तो कृपया मेरे दूसरे चैनल पर विजिट कीजिए, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट दोनों में दिया हुआ है। साथ ही साथ अमेज़ोन का लिंक भी प्रदान किया गया है। अगर आप इस लिंक के माध्यम से अमेज़ोन का प्रयोग करते हैं तो आप बिना कोई धनराशि खर्चे भी इस चैनल को सहयोग प्रदान कर सकते हैं। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें।